इस मूवी में हमें एक गांव का हरा भरा नज़ारा दिखाया जाता है। जो गांव में एक गाड़ी जा रहा होता है, उस गाड़ी में तीन लोग होते हैं।
है।
ये है Traivesh, ये बहुत ही उदास होता है।
है।
Traivesh वहां नहीं जाना चाहता था जहां उसे ले जाया जा रहा है। और ये हैं Traivesh के दादाजी और ये है Traivesh की छोटी बहन Vickey. एक तरफ Traivesh उदास होता है और एक तरफ Vickey बहुत खुश होती है।
है।
Vickey इसलिए खुश होती है क्योंकि वो अपने दादाजी के फार्म पर जा रही है और वो वहां पर नई-नई चीज़ें सीखेगी, जैसे कि खेती करना और मुर्गियों का पालन करना।
और
ये सब उसके दादाजी दोनों को सिखाने वाले हैं, लेकिन Traivesh इसमें कोई भी इंटरेस्ट नहीं लेता है।
है।
तीनों बातचीत करते हुए अपने गांव की तरफ आगे बढ़ते तभी बीच में ही Traivesh की दादी जी मिल जाती हैं।
हैं।
उन्हें लिफ्ट चाहिए होता है।
है।
उन सभी को दूर से एक आदमी दूरबीन से देख रहा होता ये एक बिजनेसमैन है और इसकी नीयत बहुत ही खराब होती है।
है।
Traivesh के दादाजी के गांव का पूरा जमीन ये हड़प लेना चाहता है।
ती है।
यही वो प्लान कर रहा होता जहां वो अपनी फैक्ट्री खोलेगा, लेकिन ये सब ये अकेला नहीं कर सकता।
वो है। लेकिन
वो अपने मदद के लिए अपने छोटे भाई को बुलाता। ये है उसका छोटा भाई black stone.
है।
ये एक जादूगर है, सभी को सम्मोहित करके अपने वश में कर लेता है, फिर अपने मन चाहे तरीके से अपनी उंगलियों पर नचाता है।
है।
Traivesh को अपने दादाजी के घर जाते जाते शाम हो जाती है। सभी लोग गाड़ी से बाहर आ जाते हैं और अपने रूम में जा बैठ जाते हैं।
है। कर
उन सभी को भूख लगी होती है और खाना खाने के लिए डाइनिंग टेबल पर बैठ जाते हैं। दादी जी Traivesh को अपने गांव की बातें बताती हैं और दादाजी भी उसमें साथ देते हैं। फिर अगले दिन सुबह होती है। Traivesh अपने बेड पर से उठ जाता है और अपने दादाजी के साथ काम कराने में मदद करता है। वहां रहते रहते Traivesh को वहां पर इंटरेस्ट आने लगता है और वहां पर वो रहने की इच्छा जगाता है।
है।
फिर वो अपने दादाजी के साथ खेत में भी काम कराने में मदद करता है।
है।
फिर वो गाय से दूध निकालना भी सीख जाता है। जो ये सब देख उसके दादाजी बहुत खुश होते हैं।
है।
अब सभी लोग खाना खाने के लिए एक साथ बैठ जाते हैं।
है।
फिर अगले सुबह Traivesh को मस्ती करने का मन करता है और वो खेत में अपने दादाजी के साथ मस्ती करते हुए खेती करते हैं।
हैं।
स्टोर रूम में Traivesh साफ सफाई करता है और वहां पर उसे एक साइकिल मिल जाती है। वो साइकिल चलाते हुए रेस लगाने लगता है।
और है।
Traivesh के दादाजी अपने खेत में एक बहुत ही बड़े सब्जी को नाप रहे होते, लेकिन इंची टेप छोटी पड़ जाती है।
है। लेते हैं। है।
बाजार से इंची टेप लाने के लिए Traivesh को कहते हैं और Traivesh अपनी साइकिल उठाता है, बाजार की तरफ जाने लगता है।
हैं। जा
यहीं दूसरी तरफ black stone अपने बड़े भाई से मिलने के लिए पहुंच जाता है।
और है।
उसका बड़ा भाई अपने भाई को बताने लगता है कि सामने की जमीन को मैं हड़पना चाहता हूं, तुम्हें इसमें मुझे मदद करनी होगी।
और हूँ। और है।
black stone मान जाता। वो अपने भाई को सामने की जमीन दिखाता है जो वो हड़प लेना चाहता है। जमीन हड़पने के लिए वो अपने छोटे भाई को गांव में भेज देता है।
है।
black stone एक दुकान पर आता है और वहां के मालिक को सम्मोहित करके जमीन के पेपर पर हस्ताक्षर लेकर जमीन को हड़प लेता है।
है।
उसी दुकान में traivesh भी होता है। ये सब दूर से खड़ा होकर देख रहा होता है।
है।
फिर blackstone की नजर traivesh की ओर पड़ जाती है और traivesh का पीछा करने लगता है।
है।
traivesh भागते भागते गांव से बहुत दूर जंगल की तरफ निकल जाता है। आगे चलते हुए traivesh एक गड्ढे में गिर जाता है और वो दौड़ते हुए ही जंगल की तरफ आगे भागने लगता है।
है।
traivesh अपनी जान बचाने के लिए एक बड़े से पेड़ के ऊपर चढ़ जाता है और वहाँ छुप जाता है। अचानक traivesh का पैर फिसल जाता है और पेड़ के अंदर ही वो फिसलते हुए जाने लगता है।
है।
traivesh जब बाहर निकलता है तो वो एक पेड़ से टकरा जाता है, जिसकी वजह से वो बेहोश हो जाता है। जब उसकी नींद खुलती है तो वो एक बहुत ही बड़े घर में होता है, जहाँ की हर एक चीजें बहुत ही विशाल बड़ी बड़ी होती।
जहाँ है।
traivesh ये सब देख डर जाता है।
ती हैं।
उस बड़े से पेड़ की वजह से traivesh एक अलग ही दुनिया में आ जाता है, ये सब उसको मालूम नहीं होता है। फिर वहाँ ऊपर से एक बहुत ही विशाल आदमी आता है, उसे देख traivesh डर जाता है, वहाँ से भागने की कोशिश करने लगता है।
और है।
हालांकि वो बड़ा सा आदमी बहुत ही सच्चा और नेक दिल इंसान होता है। वो traivesh की मदद करता है और traivesh की उससे दोस्ती हो जाती है।
है।
traivesh उस बड़े से आदमी के साथ बाहर बगीचे में बैठा होता है। तभी वहाँ अचानक से एक बहुत ही बड़ा बोलने वाला बैल आ जाता है, जो इंसानी भाषा में बोल सकता है।
है।
उसे देख traivesh बहुत ही हैरान रह जाता है और वो सोचता है कि मैं एक अलग ही दुनिया में आ गया हूँ।
है।
traivesh उन सभी से पूछता है कि मैं अपने घर वापस कैसे जाऊंगा और वो बड़ा सा बैल कहता है कि तुम चिंता मत करो, हम तुम्हारे घर तक पहुंचाएंगे।
गे।
traivesh उनकी बात मान जाता है और बैल के पीठ के ऊपर बैठकर अपने घर की तरफ जाने लगता है।
है।
ऐसे ही कुछ देर पैदल चलते चलते traivesh अपने गांव में आ जाता है, लेकिन उन्हें आते आते शाम हो जाती है और वो लोग बहुत ही थक चुके होते हैं।
है।
वो लोग आराम करना चाहते थे। तभी traivesh कहता है कि तुम लोग मेरे घर पर आराम कर सकते हो, मेरे दादाजी का एक स्टोर रूम है, वहाँ पर तुम लोग रह सकते हो। वो लोग traivesh की बात सुनकर बहुत ही खुश हो जाते हैं और traivesh के घर पर जा traivesh के दादाजी उस बड़े से सब्जी को फिर से नाप रहे होते हैं और वहाँ traivesh पहुँच जाता है।
हो। कर रहते हैं। और है।
traivesh वो इंची टेप अपने दादाजी को दे देता है और उसके दादाजी उस बड़े से सब्जी को नापते हैं और वो जितना चाहते थे उतना ही बड़ा होता है।
है।
ये देख उसके दादाजी बहुत ही खुश हो जाते हैं। traivesh रात में अपने दादाजी के स्टोर में जाता है उन सभी के लिए खाना लेकर। वो लोग traivesh का लाया हुआ खाना खा लेते हैं।
हैं।
तभी अचानक से वहाँ Vickey भी पहुंच जाती है, जो traivesh से पूछती है कि तुम इतनी रात में यहाँ स्टोर रूम में क्या कर रहे हो? Vickey जब उन बड़े लोगों को देखती है तो वो अपने आंखों पर विश्वास ही नहीं कर पाती।
वे हो। वो पाती।
traivesh से कहती है कि ये सिर्फ एक कहानी होती है, ये सिर्फ एक किताबी कहानी में लिखा होता है जो हम लोग इन सभी के बारे में पढ़ चुके हैं।
है।
इतने बड़े लोग तो रियल में होते ही नहीं हैं। Vickey उन सभी को अपने सामने देखते हुए भी अपनी आंखों पर विश्वास नहीं कर पाती। traivesh के साथ जो जो घटना हुआ था वो सभी बात विकनी को बताता है, लेकिन फिर भी विकनी उन सभी के ऊपर विश्वास नहीं करती और उन सभी को वहां से जाने के लिए कहती है।
है। है। है। है।
तभी विकनी traivesh को खींचते हुए बाहर ले जाती है और traivesh से कहती है कि तुम इस स्टोर रूम से इन सभी को बाहर निकालो वरना मैं दादाजी से बता दूं। traivesh विकनी को समझाने लगता है कि तुम ये सब बात किसी से भी नहीं कहोगी और ये लोग सच में रियल में भी होते हैं।
दूंगी।
तब जाकर कहीं विकनी traivesh की बात मान जाती है।
हैं। है।
फिर दोनों अंदर स्टोर रूम में चले जाते हैं। बड़े से बैल को बुखार होता है और विकनी बड़ा सा थर्मामीटर लेकर उसके मुंह में लगा देती है। फिर चारों लोग आपस में बातचीत करते हुए अपना रात गुजार लेते हैं।
है। हैं।
फिर वहीं एक तरफ ब्लैक स्टोन कुछ कागजात पेपर लेकर आता है जो वो सुबह से हड़प रहा था। इतने कम पेपर देखकर वो बिजनेसमैन आदमी बहुत ही गुस्सा हो जाता है और कागजात पेपर को फेंक देता है और वो कहता है कि तुम किसी भी काम के नहीं, जो मेरी डील होने वाली थी वो भी अब नहीं होगी, वो कैंसिल हो चुकी है, जो तुम इतने कम पेपर लेकर आए।
था। है। है। नहीं हो।
वो बिजनेसमैन आदमी कहता है कि तुम्हारी वजह से मेरा पूरा मेहनत बेकार चला, जो मैं फैक्ट्री बनाने का सपना देख रहा था अब वो पूरा नहीं हो पाया।
वो हो। गया।
ये सब उसकी बातें सुनकर ब्लैक स्टोन कहता है कि तुम कौन सा बिजनेस करना चाहते हो, तुम अपने बिजनेस के बारे में मुझे भी बताओ वरना मैं तुम्हारी कोई भी मदद नहीं करूंगा।
आएगा।
तब उसका भाई उसे अपने बिजनेस के बारे में बताने के लिए यानी कि दिखाने के लिए उसे एक रूम में ले जाता है और उसे बताता है कि मैं एक बुनियान वर्ल्ड के नाम से बिजनेस खोलूंगा, जहां पर मैं एक बड़ा सा मार्केट सिटी बनाऊंगा और तो और उस मार्केट में कोई भी एम्प्लॉय नहीं होंगे, वहां पर होंगे रोबोट्स, मशीनें जो ऑटोमेटिकली सभी का काम करेंगे और, और सभी सामान को सेल भी करेंगे, यहाँ तक कि वो उधार भी देंगे, लेकिन जो उधार लेगा उस पर मेरा पूरा हक होगा, मैं उसकी ज़मीन भी हड़प सकता हूँ और इसमें सभी पैसा मेरे जेब में आएगा।
जहाँ और हूँ।
ये सब बताते हुए कहता है कि मैं भविष्य में ऐसा ही एक सिटी बनाऊंगा।
ये
इधर रात में बड़ा आदमी सो रहा होता है और उसके साथ बैल भी होता है, उसे नींद नहीं आती। वो बड़ा आदमी जोर जोर से खर्राटे ले रहा था जिसकी वजह से बैल को नींद नहीं आ रही।
वो है।
अब बैल परेशान होकर घूमने के लिए बाहर निकल जाता है।
थी।
वो आसमान में जब चंद्रमा को देखता है तो बहुत खुश हो जाता है और चंद्रमा के पास जाने के लिए आगे बढ़ने लगता है।
है।
कुछ दूर जाने के बाद वो दूसरे गांव के पास पहुंच जाता है जहां पर ढेर सारी गाय एक जगह पर खड़ी होती हैं।
है।
उन सभी गाय को देखकर वो बैल उन सभी के पास चला जाता है और उन सभी गाय से बात करने की कोशिश करता है, लेकिन वो सभी गाय नींद में बुत होते हैं।
है।
फिर बैल वहां से जाने लगता है। गलती से उसके पूंछ से सभी गाय गिर जाती हैं और वहां खड़ा दूसरा बैल गुस्से में आ जाता है।
है।
फिर उस बैल को मारने के लिए उसका पीछा करने लगता है। कुछ देर भागते भागते नीले बैल को प्यास लग जाती है और वो एक जगह तालाब में पानी पीने लगता है।
है।
इधर traivesh सुबह सुबह ही उठा होता है और वो अपने दोनों दोस्त को देखने के लिए स्टोर रूम में चला जाता है।
और
जब वो वहाँ पर देखता है तो वहाँ पर कोई नहीं होता।
है।
ये देख वो हैरान रह जाता है। आज गांव में बहुत बड़ा मेला लगा होता है और वहाँ traivesh, Vickey और उसके दादा दादी भी मेले में आते हैं।
है। हैं।
traivesh Vickey के साथ भागते हुए कुछ दूर जाता है और Vickey से कहता है कि हमारे स्टोर रूम में जो दो बड़े लोग थे वो अब वहाँ नहीं है, शायद वो लोग अपने घर जा चुके हैं या फिर इसी मेले में यहीं कहीं मैं उन्हें ढूंढने जा रहा हूँ और तुम किसी से भी कुछ मत बताना।
है। हैं।
Vickey कहती है ठीक है जाओ।
विकना।
traivesh भागते हुए उन दोनों को ढूंढने के लिए चला जाता है। वो पहले अपने दादाजी के स्टोर रूम पर जाता है और इधर उधर देखता है तो सामने उसे बड़ा आदमी दिख जाता है।
है।
traivesh भागते हुए उस आदमी के पास जाता है और पूछता है कि तुम सुबह कहाँ चले गए थे। यहाँ बैल जो पानी पीने आया था वो अचानक से बेहोश होकर बिजनेसमैन के घर के बाहर गिर जाता है।
थे।
वो लोग इतने बड़े बैल को देखकर बहुत ही हैरान रह जाते हैं और वो लोग उस बैल को बेचकर बिजनेस करना चाहते थे।
है।
एक जगह बैल को कैद करके सिकड़ियों से बांध देते हैं ताकि वहां से बैल भाग न सके।
थे। है। के।
बैल वहां से अपने आप को छुड़ाने की बहुत कोशिश करता है लेकिन वो चैन इतनी मजबूत होती है कि टूटने का नाम भी नहीं लेती।
ती।
फिर बैल गुस्से में आ जाता है और जोर से चैन खींचता है तो वो चैन टूट जाते हैं और इसी तरह बैल आजाद हो जाता है।
हैं। है।
लेकिन उसका एक पैर अभी भी फंसा हुआ और वो लड़की उस बैल की मदद करती है और बैल वहां से भागने ही वाला होता है लेकिन उसे पीछे से एक इंजेक्शन मार दिया जाता है जिसकी वजह से वो फिर बेहोश होकर नीचे गिर जाता है।
और था। है।